हरिओम, आप लोगों का maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है, कौन सा भी एक ऑब्जेक्ट को आप एक शेप के अराउंड कैसे आप रिपीट कर सकते हैं उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो इसमें एक शेप भी मैं कैसे क्रिएट करना है वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो उसके लिए क्या है, इधर पॉलीगॉन टूल के अंदर क्या है, इधर ग्राफ पेपर करके है, इसमें आता हूँ। अभी देखो ये क्या है, फाइव बाय फाइव है। ऐसे कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे ड्रैग करता हूँ तो ये फाइव बाय फाइव का एक ग्राफ आ गया। सो अभी इसको रिमूव करता हूँ मैं। अभी मुझे क्या करना है, इधर टेन बाय फोर्टीन का ग्राफ लेता हूँ मैं, ऐसे ड्रैग किया मैंने। अभी इसको एक डेफिनेट साइज देना है मुझे, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, पिक टूल लेता हूँ। पिक टूल लेके अभी मैं क्या करता हूँ, एक बॉक्स का मैंने टेन एम एम रेशियो के हिसाब से ले रहा हूँ। तो क्या होता है, अभी इधर hundred M M by one forty M M देता हूँ। देखिए एंटर दिया मैंने। अभी इसको थोड़ा क्या है, ऐसे जूम आउट कर लेता हूँ। सो अभी इसको कंट्रोल you आप प्रेस करेंगे तो क्या होता है, सब ये क्या है ऐसे अनग्रुप हुआ है। सो अभी मैं क्या करता हूँ, ये जो सेकंड स्ट्रिप है इसको सेलेक्ट करता हूँ, ऐसे ड्रैग करके सेलेक्ट करके डिलीट करता हूँ। इसी तरह जो बॉटम में जो है इसको भी डिलीट किया मैंने। अभी इधर क्या है, यहाँ से ऐसे ड्रैग करता हूँ, यानी इस स्ट्रिप को मुझे यहाँ तक लेना है, लेके इसको डिलीट करता हूँ मैं। डिलीट करने के बाद अभी इस पोर्शन को ऐसे लेता हूँ। सो इतना लेने के बाद इसको डिलीट करता हूँ मैं। इस स्ट्रिप को डिलीट किया मैंने। अभी क्या है, यहाँ से ऐसे लेता हूँ, इसको डिलीट करता हूँ। इसी तरह यहाँ पे आना है आपको, इतना सेलेक्ट करके इसको डिलीट करना है। अभी क्या है, इधर इसको यहाँ से यहाँ तक लेता हूँ, लेके इसको डिलीट किया मैंने। यहाँ से ऐसे ड्रैग करो। सो इस तरह क्या है, इन सब स्ट्रिप्स को आपको क्या करना है, ऐसे सेलेक्ट करके डिलीट करना है। तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी इन सबको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके क्या है, वेल्ड करता हूँ। वेल्ड करने से देखो ये सिंगल ऑब्जेक्ट बन गया। अभी इसको एक शेड देता हूँ मैं। सो इतना करने के बाद अभी इसको क्या है, थोड़ा ऐसे छोटा कर लेता हूँ। सो अभी आप क्या करो, इधर एक एलिप्स टूल लेके एक सर्कल लेता हूँ, कंट्रोल को होल्ड करते हुए ड्रैग किया मैंने। अभी विथ साइज में लेता हूँ। इसको क्या है, एक हंड्रेड बाय हंड्रेड एम एम रखा है मैंने। अभी इसको कॉपी पेस्ट करता हूँ। कॉपी पेस्ट करके आपको क्या करना है, फिफ्टी बाय फिफ्टी लेना है। लेके अभी देखो ये अंदर का सर्कल सिलेक्टेड है, शिफ्ट के साथ जो बाहर का सर्कल है इसको सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके आपको क्या करना है, ट्रिम करना है। ट्रिम करने के बाद जो अंदर का जो सर्कल है इसको सिलेक्ट करके कंट्रोल एक्स करता हूँ तो ये कट हुआ है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, फ्री हैंड टूल से एक लाइन ड्रॉ करता हूँ। इधर इधर क्लिक करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए इसे लेना है तो स्ट्रेट लाइन आता है। सो अभी मैं क्या करता हूँ, शिफ्ट के साथ इस सर्कल को सिलेक्ट करके ई और सी प्रेस करो आप, तो देखो अभी ये क्या है, सेंटर में आ गया। अभी इसको एक बार डी सेलेक्ट करके इस लाइन को सिलेक्ट करता हूँ और एक बार इसको सिलेक्ट करो आप, तो रोटेशन का ये आता है। अभी इसको कंट्रोल को होल्ड करते हुए अभी देखो ऐसे रोटेट करता हूँ तो 15 डिग्री जंप हो रहा है। अभी इसको और एक बार लेता हूँ मैं, 30 डिग्री हो गया। अभी इसको माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ता हूँ तो और एक एक कॉपी आ गया।
अभी इसको कंट्रोल डी करो आप तो डुप्लीकेट हो रहा है। सो इतना होने के बाद अभी इन सबको ऐसे सिलेक्ट करता हूँ मैं। अभी देखो इन सबको सिलेक्ट करके बैक माइनस फ्रंट करता हूँ तो देखो ये कट हुआ है अभी। अभी इसको मुझे क्या करना है, एक 15 डिग्रीज रोटेट करना है। तो इसको और एक बार क्लिक करता हूँ, क्लिक करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे लेता हूँ तो देखो अभी ये 15 डिग्रीज रोटेट हुआ है अभी। अभी इसको एक बार आप राइट क्लिक करके इधर ब्रेक करो आप, आप कंट्रोल के भी आप बोल सकते हैं। सो अभी इसको क्लिक करता हूँ मैं तो ये ब्रेक हुआ है। अभी इन सबको सेलेक्ट करता हूँ, शिफ्ट को होल्ड करते हुए इस स्ट्रिप को से क्लिक करना है एक बार। अभी इसको डिलीट करता हूँ तो ये सिंगल स्ट्रिप है अभी। जो आपने कट किया था उसको अभी पेस्ट कर लेता हूँ, कंट्रोल वी करता हूँ तो देखो अभी ये सर्कल पेस्ट हो गया। अभी पेस्ट करने के बाद अभी देखो इस ऑब्जेक्ट को मुझे क्या करना है, इस शेप में लाना है। तो उसके लिए इसको सिलेक्ट रखते हुए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर इफेक्ट में आता हूँ। इफेक्ट में आके आपको क्या करना है, इधर एनवलप करके है, इसके अंदर आना है। सो देखो अभी ये अभी एक डॉकर आ गया। अभी इसमें देखो इधर क्या है, पुट्टी करके है, इधर अलग अलग ऑप्शंस है। सो अभी के लिए इसको पुट्टी रखा है मैंने। अभी इसको सिलेक्ट रखते हुए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर आता हूँ, ये क्या है, क्रिएट एनवलप फ्रॉम करके है। सो इसको क्लिक करता हूँ। क्लिक करने से देखो एक छोटा सा एरो आ गया अभी। अभी इधर क्या है, इसके अंदर मैं क्लिक करता हूँ तो देखो अभी ये क्या हो गया, अभी ये जो ऑब्जेक्ट हमने क्रिएट किया था वो इस शेप में आ गया। अभी अभी मैं क्या करता हूँ, इसको सिलेक्ट रखते हुए शिफ्ट के साथ इसको सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके ई और सी बोलो आप, तो देखो अभी ये क्या है, इसके सेंटर में आ गया। अभी इस जो शेप हमने रखा था इसको डिलीट करता हूँ मैं। सो अभी इसको सिलेक्ट रखते हुए इसको एक अलग शेड देता हूँ मैं। अभी देखो इसको एक आउटलाइन भी है। पहले अभी मैं क्या कर लेता हूँ, इसको थोड़ा साइज मुझे इंक्रीज करना है, यानी जब भी मैं रिपीट करता हूँ तो ठीक से वेल्ड होना चाहिए। उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इस लाइन को क्या है आपको ऑब्जेक्ट में आके कन्वर्ट आउटलाइन टू ऑब्जेक्ट बोलना है। सो अभी देखो ये लाइन क्या है, ऐसे सेपरेट हुआ है। अभी इन दोनों को सिलेक्ट करके एक बार मैं वेल्ड कर लेता हूँ। वेल्ड करने के बाद और एक बार आप ब्लैक में आके माउस राइट क्लिक करो तो और एक ऐसे लाइन आ गया। अभी अभी इसको क्या है, और एक बार क्लिक करता हूँ तो ये पॉइंट पॉइंट आ गया। अभी इस पॉइंट पॉइंट को क्या है, इस सर्कल के सेंटर में लाता हूँ। ला के आपको क्या करना है, कंट्रोल को होल्ड करते हुए इस तरफ लेना है। लेके इधर माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ता हूँ तो और एक, एक कॉपी बन गया। अभी इसको कंट्रोल डी प्रेस करता हूँ तो ये क्या है, ऐसे डुप्लीकेट हो रहा है। सो अभी मैं क्या करता हूँ, जो बीच में जो सर्कल है इसको डिलीट करता हूँ। जो सेंटर में सर्कल है उसको डिलीट किया मैंने। अभी इन सबको सेलेक्ट करके क्या है, वेल्ड करता हूँ तो देखो अभी ये ठीक से ऐसे ज्वाइन हो गया। अभी अभी देखो हमने क्या किया है, इस शेप को क्या है, इस सर्कल के अराउंड हमने प्लेस कर लिया है। इस तरह क्या है, आप एनवलप टूल का यूज करके आप बहुत सारे डिजाइन आप बना सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।